Hello friends, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh university of medical science CPNET यानी सैफई पैरामेडिकल 2020 के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पूरी जानकारी के लिए आपको सीधा ले चलते हैं Uttar Pradesh university of medical science की वेबसाइट पर। तो फ्रेंड्स, फाइनली हम लोग आ चुके हैं Uttar Pradesh university of medical science यानी सैफई पैरामेडिकल की वेबसाइट पर। सबसे पहले बात करते हैं कि कौन-कौन से कोर्स अवेलेबल हैं जिनमें स्टूडेंट एडमिशन ले सकता है, यानी सैफई पैरामेडिकल में कौन-कौन से कोर्स अवेलेबल हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको थ्री डॉट दिखाई पड़ रहा होगा, वहाँ करते हैं क्लिक। उसके बाद में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा कोर्स, और अंडर अंडर ग्रेजुएट कोर्स के ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे अंडर ग्रेजुएट कोर्स के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। स्टूडेंट ध्यान दें कि Uttar Pradesh university of medical science में under graduate course plus diploma course दोनों प्रकार के कोर्स करवाए जाते हैं। ये देखिए, सबसे पहले अगर कोर्स की बात करें तो यहाँ पर कोर्सेज दिए गए हैं, ड्यूरेशन दिया गया है और उसकी टोटल सीट कितनी कितनी सीटें अवेलेबल हैं। तो नंबर एक पे कोर्स आता है अंडर ग्रेजुएट कोर्स में bachelor of science laboratory techniques यानी BMLT। इसका कोर्स ड्यूरेशन है तीन साल और छः महीने यानी three years and six month और टोटल सीटें अवेलेबल है इसमें साठ। नंबर सेकंड पे आता है बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी, इसकी कोर्स ड्यूरेशन है चार साल छः महीने और इसमें टोटल सीट अवेलेबल है साठ सीटें इसमें भी अवेलेबल हैं। नंबर थर्ड पे आता है इमेजिन बैचलर रेडियोलॉजिकल टेक्निक्स, इसकी भी ड्यूरेशन है तीन साल छः महीने और इसमें टोटल सीटें हैं साठ। नंबर फोर्थ पे आता है बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री, बहुत स्टूडेंट ये करता है बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री, इसका फोर ईयर ड्यूरेशन है including one year internship from 2016-17, यानी 2016-17 में आपसे आपको वन ईयर का इंटर्नशिप भी करना है और इसमें टोटल सीटें साठ सीटें हैं। अगर टोटल सीटों की बात करें पैरामेडिकल कोर्सेज की तो ये देखिए 240 सीटें, 240 सीटें अवेलेबल हैं। और ये देखिए इसके बाद में आता है नर्सिंग कोर्सेज, तो नर्सिंग कोर्सेज में बैचलर ऑफ साइंस नर्सिंग यानी बीएससी नर्सिंग जिसे कहते हैं, और इसमें टोटल सीटें अवेलेबल साठ सीटें, यार अगर ग्रांड टोटल किया जाए तो 300 सीटें अवेलेबल हैं। स्टूडेंट ध्यान दे, सबसे ज़्यादा जो स्टूडेंट चाहता है कि हमें मिल जाए वो होता है बीएससी नर्सिंग। के बीएससी नर्सिंग स्टूडेंट बहुत सारे स्टूडेंट करना चाहते हैं। अब बात करते हैं डिप्लोमा कोर्सेज एंड सीट की। तो इस लिंक पर क्लिक करते हैं। जैसे इस लिंक पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। ये देखिए यहाँ पर कोर्सेज दिए गए हैं, उसी प्रकार ड्यूरेशन है, टोटल सीट दिए गए हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं नंबर थर्ड से। अब नंबर थर्ड से क्यों स्टार्ट करते हैं ये आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा। नंबर थर्ड पे आता है diploma in medical OT technician, जिसका ड्यूरेशन दो साल है और टोटल सीट अवेलेबल है तीस सीटें अवेलेबल हैं। नंबर फोर्थ की बात करें तो diploma in optometry, diploma in optometry की ड्यूरेशन भी दो साल है, उसमें टोटल बीस सीटें अवेलेबल हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। नंबर फाइव की बात करें तो डिप्लोमा इन फिजियोथेरेपी, इसकी भी ड्यूरेशन दो, दो साल है और नंबर ऑफ सीट अवेलेबल है बीस सीटें यहाँ पर अवेलेबल हैं सैफई पैरामेडिकल में। डिप्लोमा इन डायलिसिस टेक्निक्स, इसकी भी ड्यूरेशन दो साल है, उसमें बीस सीटें अवेलेबल हैं। नंबर सेवन की अगर बात करें तो नंबर सेवन पे आता है डिप्लोमा इन सीटी स्कैन, इसकी ड्यूरेशन भी ऑलरेडी दो साल है और टोटल सीट अवेलेबल है बीस सीटें। नंबर एट की बात करें तो डिप्लोमा इन कार्डियोलॉजी टेक्नीशियन, इसकी भी दो साल है और बीस सीटें अवेलेबल हैं। Diploma in MRI technician number nine की बात करें तो इसकी भी ड्यूरेशन दो साल है और केवल पंद्रह सीटें अवेलेबल हैं। नंबर टेन की बात करें तो diploma in emergency and trauma care, इसकी भी ड्यूरेशन दो साल है और इसमें सबसे ज़्यादा तीस सीटें अवेलेबल हैं। इस हिसाब से नंबर फर्स्ट एंड सेकंड को अगर छोड़ दिया जाए। नंबर इलेवन की बात करें तो diploma in blood transfusion technician, इसमें की इसकी भी ड्यूरेशन दो साल है और इसमें टोटल सीटें अवेलेबल हैं पंद्रह। अगर टोटल कर दिया जाए तो टोटल दो सौ सत्तर सीटें हो जाती हैं। अब नर्सिंग कोर्सेज में भी आपका डिप्लोमा होता है, जैसा कि स्टूडेंट जानते हैं। Diploma in general nursing and midwifery G N M बहुत अच्छा कोर्स है। बीएससी नर्सिंग से स्कोप इसका इस समय है, क्योंकि अगर लास्ट ईयर को देखा जाए तो लास्ट ईयर में सबसे ज़्यादा जल्दी कोई कोर्स अगर फुलफिल्ड हो गया था काउंसलिंग में तो यही कोर्स है जीएनएम कोर्स। इसमें छात्र पर छात्राएं यानी दोनों स्टूडेंट जा सक, जा सकते हैं, चाहे वो जेंट्स हो या लेडीज हो, दोनों स्टूडेंट भर सकते हैं। इसकी ड्यूरेशन दो साल है और टोटल साठ सीटें अवेलेबल हैं। लास्ट ईयर में सबसे पहले काउंसलिंग में यही कोर्स फुलफिल्ड हुआ था। नंबर सेकंड की बात करें जो खासकर फीमेल के लिए होता है वो ANM diploma in health worker, ANM इसकी भी ड्यूरेशन दो साल है और उसमें टोटल पचास सीटें अवेलेबल है। अगर ग्रांड टोटल कर दिया जाए तो ग्रांड टोटल तीन सौ अस्सी सीटें हो जाती हैं। तो अब बात करते हैं नंबर एक नंबर दो की। तो फ्रेंड्स नंबर एक पे आता है diploma in medical laboratory technician यानी डीएमएलटी, जिसकी ड्यूरेशन दो साल है और टोटल चालीस सीटें अवेलेबल हैं। और नंबर सेकंड की बात करें तो diploma in medical x-ray technician, दो साल का कोर्स है, चालीस सीटें अवेलेबल हैं। अब बात करते हैं कि हमने थर्ड से क्यों स्टार्ट किया, फर्स्ट सेकंड को क्यों छोड़ दिया। तो फ्रेंड्स आपकी जानकारी के लिए मैं बता देता हूँ, अगर आप डीएमएलटी या एक्सरे टेक्नीशियन करना चाहते हैं तो आप इसमें इसका फॉर्म मत भरिएगा, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट जा नहीं पाते हैं और यहाँ कोर्स को, कोर्सेज को देखते हुए अप्लाई कर देते हैं और जब वो काउंसिल कराने जाते हैं तो वो मना कर देते हैं कि यहाँ पर ये कोर्स अवेलेबल नहीं है। तो फ्रेंड्स वहाँ पर कोर्स ये अवेलेबल तो है, लेकिन अवेलेबल आप Cpnet यानी सैफई पैरामेडिकल का, का जो फॉर्म होता है यानी Cpnet के थ्रू आप इन कोर्सेज को नहीं ले सकते। अब बात करते हैं इन कोर्सेज को कैसे ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपकी जानकारी के लिए मैं बता देता हूँ, ये courses Uttar Pradesh state medical faculty के अंतर्गत आते हैं, जिसमें आपका कोई भी टेस्ट नहीं होता है, डायरेक्ट आपका मेरिट सिलेक्शन होता है। वो भी मेरिट सिलेक्शन होता है आपका टेंथ प्लस टू यानी हाई स्कूल प्लस इंटर के मेरिट के आधार पर आपका मेरिट सिलेक्शन होता है और ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको कोर्स प्रोवाइड किए जाते हैं। उसमें फिजियोथेरेपी भी होता है, ऑप्टोमेट्री भी होता है। अगर आप मेरिट के थ्रू जाना चाहते हैं, आप किसी कारण टेस्ट नहीं देना चाहते, को कुछ पर्सनल प्रॉब्लम है, तो आप मेरिट के थ्रू भी जा सकते हैं। मेरिट सिलेक्शन होता है Uttar Pradesh state medical faculty. अगर आप विस्तृत जानकारी चाहते हैं तो ऊपर आपको आई बटन दिख रहा होगा, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर रखा है। तो फ्रेंड्स इसीलिए मैंने फर्स्ट एंड सेकंड को छोड़ दिया था, क्योंकि ये Cpnet परीक्षा के थ्रू ये सीटें फुलफिल्ड नहीं होती। ये Uttar Pradesh state medical faculty state medical faculty के द्वारा ये सीटें फुलफिल्ड की जाती हैं, मेरिट सिलेक्शन इसमें होता है। बहुत सारे स्टूडेंट को ये डाउट रहता है या नए स्टूडेंट जो फॉर्म डालना चाहते हैं वो कमेंट करते हैं कि सर ये बताइए कि इस पेपर में माइनस मार्किंग यानी नेगेटिव मार्किंग होती है या नहीं होती है। तो फ्रेंड्स आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अभी तक Uttar Pradesh university of medical science यानी Cpnet का जो फॉर्म निकलता है, सैफई पैरामेडिकल का जो फॉर्म निकलता है, उसमें अभी तक माइनस मार्किंग का कोई भी प्रावधान नहीं किया गया है, यानी बिल्कुल कन्फर्म है, अभी तक माइनस मार्किंग नहीं की गई है। अब बात करते हैं कि पेपर हिंदी में होता है या इंग्लिश में होता है। काफ़ी सारे स्टूडेंट को यही डाउट बना रहता है कि सर पेपर हिंदी में आता है या इंग्लिश में आता है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट यूपी बोर्ड से बिलोंग करते हैं, वही बच्चे इसमें डालते हैं बहुत सारे स्टूडेंट। तो उन्हें डाउट बना रहता है कि पता नहीं इंग्लिश में पेपर आएगा कि हिंदी में आएगा, कि दोनों सब्जेक्ट में आएगा, दोनों भाषाओं में आएगा। तो फ्रेंड्स ये कन्फर्म है, लगातार सालों को देखा जाए तो हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों भाषाओं में ये पेपर आता है। अगर आप हिंदी में अटैम्प्ट करना चाहते हैं तो हिंदी में अटैम्प्ट कर सकते हैं, अगर आप इंग्लिश में अटैम्प्ट करना चाहते हैं तो इंग्लिश में आपको पेपर दिया होता है, केवल आपको आप इंग्लिश में कर सकते हैं, यानी दोनों भाषाओं में आपका पेपर आता है। जो भी भाषा को आप सिलेक्ट करना चाहते हैं उसी में आप कर सकते हैं।
अब सबसे इम्पोर्टेंट बात करते हैं कि कब से ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे, इस बार लेट क्यों हो रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर लास्ट ईयर की भी बात करें तो लास्ट ईयर में भी थोड़ा लेट हुआ था, क्योंकि लास्ट ईयर एक नया कोर्स जोड़ा गया था। आपको अभी मैंने जितने कोर्स दिखाए वो सारे कोर्स तो अवेलेबल हैं, लेकिन कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है इस वेबसाइट में। लास्ट ईयर को लास्ट ईयर से बी फार्मा एक नया कोर्स जुड़ गया है। स्टूडेंट जो नहीं जानते हैं कि अगर वो बी फार्मा में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर इसमें नहीं फार्म डालते हैं, तो उनकी जानकारी के लिए मैं बता देना चाहता हूं कि बिल्कुल कन्फर्म है, लास्ट ईयर से इसमें बी फार्मा एक नया कोर्स ऐड हो गया है, जिसकी सीटें साठ सीटें हैं। बी फार्मा का नया कोर्स ऐड हो गया है। अगर आप पूरी जानकारी चाहते हैं तो ऊपर आपको आई बटन दिख रहा होगा, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दिया है, जिससे आप देख सकते हैं कि इस वेबसाइट पर तो नहीं दिया अवेलेबल में बी फार्मा, लेकिन लास्ट ईयर से बी फार्मा नया कोर्स ऐड हो गया है, जिसमें कि काउंसलिंग भी स्टूडेंट की हुई है और स्टूडेंट कर भी रही है, यानी नया सत्र से आपका शुरू हो चुका है और आप इस बार भी बी फार्मा की की सीटें फुलफिल्ड की जाएंगी, काउंसलिंग के थ्रू भरी जाएंगी। सबसे ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे तो फ्रेंड्स आप कन्फर्म रहें कि जुलाई लास्ट अगस्त के पहले सप्ताह से इसके ऑनलाइन फॉर्म आने वाले हैं और जैसे ही इसके ऑनलाइन फॉर्म आएंगे आपके पास सबसे पहले वीडियो आ जाएगा। इसलिए स्क्रीन पर आपको चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करिएगा और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि जैसे ही फॉर्म पब्लिश हो, जैसे ही कोई नया नोटिफिकेशन जारी हो Cpnet exam के बारे में, आपके पास तुरंत डिटेल वीडियो आ जाए। फाइनली वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए और स्क्रीन पर आपको चैनल का लोगो दिख रहा होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching and subscribe my channel.